Assalamu alaikum my dear students, I am Manzoor Lone. आज के इस वीडियो में मैं हम डिस्कस करने जा रहे हैं मेथड्स ऑफ कम्युनिकेशन। इससे पहले हमने कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ा, व्हाट इज़ कम्युनिकेशन, उसके एलिमेंट्स क्या है। तो आज जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक रहेगा वो है अबाउट मेथड्स ऑफ कम्युनिकेशन, यानी डिफरेंट मेथड्स हमारे पास कौन-कौन से हैं जिनके ज़रिए से हम कम्युनिकेट कर पाते हैं एक दूसरे से। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहला मेथड जो हमारे पास आ जाता है वो है फेस टू फेस कम्युनिकेशन। और ये मेथड सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा और सबसे क्लियर मेथड है कम्युनिकेशन का, और ये सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेथड है कम्युनिकेशन का। फेस टू फेस कम्युनिकेशन आपको पता ही है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप अपने फ्रेंड को टेलीफोन पे बात करते हैं, ठीक है, अगर वो कोई इम्पोर्टेंट चीज़ होगा आपको आ, उसके साथ डिस्कस करना, तो आप उसको बोल रहे हैं आप मुझे कल मिलना, हम फेस टू फेस बात करेंगे। सो, ये इस बात का क्लियर सबूत है कि जो फेस टू फेस कम्युनिकेशन है वो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन माना जाता है। जैसे कि आप पिक्चर में भी देख सकते हैं कि दो कम्युनिकेटर्स फेस टू फेस आपस में बात कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इससे आपकी बॉडी लैंग्वेज पता चल जाती है, ठीक है। सो, एक कितने इफ़ेक्टिव है आप कम्युनिकेशन के लिए, इसमें मिनिमम बैरियर्स जो है कम्युनिकेशन के वो रहते हैं। So face to face communication is very much important in and this method is very much effective in communication field. So ये पहला मेथड था जो कि है फेस टू फेस कम्युनिकेशन, ठीक है। जब भी हमें कोई भी कंफ्यूजन रहता है हम कहते हैं कि आप मुझे मिलना, मैं वो कंफ्यूजन दूर करता हूँ। अगर हम हमारा कोई दोस्त हमसे नाराज़ होता है तो हम चाहते हैं हम उसे मिलें, उसको मनाएं। क्यों ऐसा हम चाहते हैं? क्योंकि ये जो मेथड है ये सबसे महत्वपूर्ण मेथड होता है of communication, of expressing your ideas, of expressing your information. So you can express your feelings. So face to face method सबसे महत्वपूर्ण मेथड होता है और आप ये पिक्चर में देख सकते हैं ये फेस टू फेस मेथड आप कम्युनिकेशन कैसे करते हैं।
चलिए इसी के साथ नेक्स्ट मेथड पे आ जाते हैं। फेस टू फेस मेथड हो गया मेथड वन। नेक्स्ट जो मेथड है हमारे पास वो है ईमेल कम्युनिकेशन। देखिए, अगर आपका कोई दोस्त दिल्ली में रहता है, मुंबई में रहता है या कोलकाता में रहता है, तो आपके लिए पॉसिबल नहीं है आप फेस टू फेस उसके वहाँ जाके आप उसके साथ आप मिले। आ, लेकिन हमारे पास और एक मेथड है कम्युनिकेशन का, जिसको हम ईमेल कम्युनिकेशन कहते हैं। इससे क्विकली आप एक इंडिविजुअल को मैसेज कर सकते हैं, या अगर आपके अगर आपके लिस्ट में बहुत सारे इंडिविजुअल्स हैं, बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, उनको आपको मैसेज करना है या कोई डेटा उनको भेजना है, तो हम क्या करते हैं, हम ईमेल उनको कर देते हैं। ईमेल आपको पता ही होगा, ये सबसे चीपेस्ट मेथड ऑफ कम्युनिकेशन होता है, ठीक है। और ये तुरंत एक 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 इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल तक पहुंचता है। फॉर एग्जांपल, आपको मैं एक एग्जांपल के माध्यम से समझाता हूँ। अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए जाते हो, ठीक है, तो आप अगर अपना एडमिट कार्ड यहाँ पे घर में ही भूल जाते हो, तो अपने आप, आप अपने दोस्त को या घर वालों को फ़ोन करते हो, भाई आ, मेरा एडमिट कार्ड वहाँ पे रहा है, आप प्लीज़ उसको फ़ोटो खींच के मुझे ईमेल कर दीजिए। वो ईमेल तुरंत आपके पास पहुँचता है, ना उनको कोई पैसा लगता है उसमें, और one end to end encrypted होता है और सिक्योरिटी के साथ आपके पास पहुँच जाता है। सो ये भी सेकेंड मेथड है कम्युनिकेशन का। चलिए देखते हैं तीसरा मेथड कौन सा है कम्युनिकेशन का। यस, आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन्स पे तीसरा मेथड जो है वो है notices, posters, notices and posters रहते हैं। ये क्या होता है, जैसे कोई फर्म काम कर रही है, ठीक है, कोई फैक्ट्री या कोई कंपनी, उनके पास एम्प्लॉयज़ hundred, two hundred, three hundred employees होते हैं। अगर उनको कोई मैसेज इनको देना है तो वो पोस्टर्स के माध्यम से देते हैं। अब अगर हम कश्मीर की एग्जांपल ले लें, अगर हमारे यहाँ पे किसी ने कोचिंग सेंटर या ट्यूशन सेंटर्स डाले हुए होते हैं, वो अपना एडवर्टीज़मेंट नोटिस के ज़रिए से या पोस्टर्स के ज़रिए से कर देता है। अगर अभी के डेट में जो कोरोना लॉकडाउन चल रहा है, गवर्नमेंट की तरफ से हमें जो निर्देश दिए जा रहे हैं, जो गाइडलाइंस आती हैं, जो एस ओ पीज़ आते हैं, वो नोटिस के माध्यम से ही आते हैं, ताकि क्योंकि वो घर घर नहीं जा सकते हैं, ठीक है, वो एक नोटिस जारी कर देते हैं तो पब्लिक के पास वो पहुंच जाती है। ये भी इम्पोर्टेंट मेथड होता है कम्युनिकेशन का। अगर हमें आ, बड़ी सोसाइटी या बड़े लोगों को या फॉर एग्जांपल ज़्यादा एरिया कवर करना है तो हम नोटिस और पोस्टर्स का इस्तेमाल करते हैं। ये आप देख सकते हैं कि corona virus temporary close, sorry for the inconvenience. तो आपको पता चल जाता है कि कोरोना वजह कोरोना वायरस की वजह से ये कंपनी बंद हुई है, तो कोरोना जब ख़त्म होगा तो ये वापस आ जाएगी, ठीक है। या कहीं पे हमें लिखा होता है संडे क्लोज्ड, हम किसी कंपनी में जाते हैं या किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो वहाँ देखते हैं हम संडे क्लोज, तो हमें खुद ही पता चल जाता है कि नहीं भाई आज ये नहीं खुलने वाला है, ठीक है। So notices and posters also play an important role in communication. So लेकिन इसमें वाइड एरिया कम्युनिकेशन पॉसिबिलिटीज़ होती है। So next and the last slide of this uh, video lecture is about business meetings. देखिए, अगर हमारे पास एक कंपनी होती है, कंपनी में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ होते हैं, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। अगर उनको हमें एड्रेस करना होगा, ठीक है, कोई एसओपी चेंज हो गई, कोई मैनेजमेंट के रिलेटेड हमें काम होगा, कोई ऑर्गेनाइजेशनल डिसीजन हमें लेना होगा, या हमें नई शाख कहीं पे खोलनी होगी, या नए सिरे से काम करना होगा, या कोई एसओपी जो हमारी कंपनी के हैं वो चेंज हो गई, या टाइमिंग्स चेंज हो गई, कोई नए प्रोजेक्ट्स हमने ले लिए, तो हम क्या करते हैं, हम हर एक डिपार्टमेंट के हेड्स को बुला देते हैं, जैसे कि एचआर डिपार्टमेंट से होगा, जैसे आ, जैसे कि टीम लीड्स होते हैं, मैनेजर्स होते हैं, ठीक है, डायरेक्टर्स होते हैं, तो सीईओ उनका टॉप मोस्ट एम्प्लॉय रहता है, तो वो उनके साथ कम्युनिकेट करता है, प्रोटोकॉल्स कम्युनिकेट करता है, या अगर प्रोटोकॉल्स चेंज हुए होंगे वो कम्युनिकेशन करता है अपने एम्प्लॉयज़ के साथ, ताकि वो फर्दर ट्रेस डाउन करके अपने इन सबॉर्डिनेट्स के साथ वो चीज़ें शेयर करें। सो बिजनेस मीटिंग्स जो होती हैं वो भी एक मेथड है आप communicating with teams, with organizations, ठीक है, with business managements. So this was all about uh, today's video lesson. So I request you all, please stay safe, stay home. Thank you.